जाएंगे हम वहाँ जहां की हर ख़बर छुप जाती है और दिखाएंगे वो जो रहता है आपकी नजरों से ओज़ल पुत परदेश के कंदो जिले से एक बड़ी ख़बर सामने आई है आपको बता दे कि आस्था पर अंध बिश्वास काफी भारी है जिसके चलते एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर 6 साल से एक किसोरी को छोटे से जिल नुमा कमरे में बंद कर लिया आस्था और अंध बिश स्वास के चलते यूती को बंधक बना कर 6 साल से एक कमरे में बंद करके रखा गया है यूती मानसिक रूप से बीमार हो गई है अचानक शिलाने रोने लगती है अचानक हसने लगती है यूती के कमरे में पूजापाट जैसा महाल बनाया गया है गंदा पड़ा कमरा जिसमें एक छोटी सी खाट पर फड़ी एक रजाई में इूती दिन्दात काट रही है। इूती को बाहर आने की इजाज़त नहीं है। इूती को कईदियों जैसे रखा जा रहा हूं है परजनों की माने तो परजन उसको देभी का आवतार मन रहे है। परजन कहते हैं कि देभी का जब मन होगा तो वा बाहर आ जाती है। लेकिन अगर वा देभी है तो उसको कमरे में क्यों रखा गया है। या एक बड़ा स्वाल है। इस तीका आपके गाउं टीका नगला में एक जिसे मंदिर में लड़की बंध है। वहे है, जानकी है। एक देभी है कैसा है। आजख देभी है। और पांच साल करेब के बैटी हुआ। आज़ा के आश्ता जोड़ी है। या जाते, याते है। अच्छा पूजा ते ख करने जाते हैं। पूरा मामला जीबर मौट छेतर केट ठीका नगला गाउं का है ठीका नगला गाउं के बाहर खेत में एक बड़ा सा मकान बना है जहां पर एक छोटे से कमरे में करीब 22-23 साल की यूती को बंधक बना कर रखा है जिलनुमा कमरे में यूती की मानने तो कैदियों की तरह उसे कमरे से जहाग कर एक आज भनी निगाहों से आते जाते लोगों को देखती रहती है कोई उसकी मदद को तयार नहीं है लेकिन अंदिविस्वास की आँख पर चादर लोगों की उपर चड़ी हुई है परिजन उसको मानो दुस्मन बने हुए हैं उसको देवी का रूप बता कर फायदा उठा रहे हैं यहां पर पहले भी लोग आते थे चड़ावा चड़ाते थे लेकिन पैजनों को उसको अपना अवतार बताया गया और जो भी मन्नत मांगोगे वह पूरी करने की भी बात पर जन दावा कर रहे थे अद्धा आपके गाउं में मंदिर में एक लड़की बंध है क्या बता जार देवी है यह बंध नहीं बंध को अस्ता बनाएगे यह बैट गी देवी तो महां भी अस्ता बनाएगी सब की नालेदी बात है डीम की एक्टी की जोपी इंचार्ज की फाना अदेश की यहां से इसके बाद यहां च्मोड़ा यहां बैका लाएगे यह कितने साल्स करीब हैं ऐसे मंदिर में अच्छा यहां परक्या में